अस्सलामुअलैकुम वीवर्स, तो आज मैं आप लोगों के साथ बहुत ही डिलीशियस, बिल्कुल शादियों पार्टियों वाला ये देगी mutton कोरमे की रेसिपी शेयर कर रही हूँ, जो बनाने में बेहद ही आसान है और घर के कुछ ही इंग्रेडिएंट से ये आप बना सकते हैं एकदम लाजवाब शादियों वाला देगी mutton korma. तो आप वीडियो में अंत तक ज़रूर बने रहें ताकि आपसे कोई स्टेप मिस ना हो सके। तो चलिए आज बना लेते हैं देगी mutton korma. तो उससे पहले अगर आप मेरे चैनल में पहली बार हैं तो आपसे मेरी हैम्बल रिक्वेस्ट है कि मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, मुझे सपोर्ट करें और बेल आइकन ज़रूर क्लिक कर लें ताकि हर वीडियो का नोटिफिकेशन मिलता रहे और फ्रेंड और फैमिली ग्रुप में ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। तो चलिए बना लेते हैं आज का ये देगी mutton korma. तो इसे बनाने के लिए हमने यहाँ पे डेढ़ के जी mutton लिया हुआ है। इस तरह से चाप वाले जो हड्डी बोन वाले जो गोश्त आते हैं ना, वो हमें यहाँ पे लेना है। आप चाहो तो बोनलेस में भी बना सकते हो, लेकिन जब आप mutton या चिकन जब भी बनाते हो तो बोन के समेत बनाते हैं तो उसका टेस्ट बहुत ही अच्छा आता है। तो मैंने इसे धो के अच्छे से इसके पानियों को निकाल लिया है। दो टेबल स्पून यहाँ पे ले लेना है जिंजर गार्लिक का पेस्ट और यहाँ पे वन फोर्थ कप के आसपास हमें ले लेना है दही। जी हाँ, दही बहुत खट्टी नहीं होनी चाहिए, फ्रेश दही होना चाहिए, ताज़ा दही होना चाहिए। एक चम्मच यहाँ पे लाल मिर्चों का पाउडर, दो चम्मच धनिया पाउडर और वन टीस्पून यहाँ पे ले लेना है काली मिर्चों का पाउडर और वन टीस्पून ले लेना है ज़ीरा पाउडर। तो ये मसाले बहुत ही कम लाइट में ही हमने यहाँ पे ऐड किया। अगर आप बहुत ज़्यादा मसाले स्पाइसी वाले खाते हैं तो आप यहाँ से ले लें। वन फोर्थ टी स्पून मैंने हल्दी लिया है और लाल कश्मीरी लाल मिर्च one teaspoon. M D H मसाला यहाँ पे मैं ले रही हूँ दो टीस्पून भर के। तो देखिए घर का जो मेजर वाली जो चम्मच होते हैं ना छोटे वाले, मैं बस उसी से मेजर कर रही हूँ। आप जो मेजर स्पून होते हैं आप वो ले लें। यहाँ पे मैंने दो चम्मच नमक लिया है, आप अपने टेस्ट अकॉर्डिंग नमक ले लें। अब अच्छे से इसे मिक्स कर लें। मिक्स करने के बाद इसे 10 से 20 मिनट रेस्ट होने के लिए रख दें। और सबसे पहले आप ये काम कर लेंगे और बाद में बाकी जो प्याज वगैरह इंग्रेडिएंट्स वगैरह इकट्ठा करोगे तो आपका 20 मिनट हो जाएगा। अब एक कुकर में हमने ऑयल ले लिया, यहाँ पे रिफाइंड ऑयल, यहाँ पे हरी इलायची, दालचीनी, लौंग और थोड़े से तेज़पत्ता वो ले लेना है और काली मिर्च साबित यहाँ पे मैंने लिया हुआ है। अब यहाँ पे हमें ले लेना है 600 ग्राम प्याज। तो ये आधा केजी से ज़्यादा हमारा प्याज है और हल्का सा बस एक से दो सेकंड के लिए हम प्याज को मिक्स करेंगे ऑयल में और यहाँ पे हम मैरिनेशन किया हुआ mutton यहाँ पे ऐड कर देंगे। अब इसे हम अच्छे से मिक्स करेंगे। मिक्स करने के बाद आपको पानी वगैरह इसमें कुछ भी ऐड नहीं करना है, क्योंकि यहाँ पे जो दही हमने दिया है और जो गोश्त यहाँ पे है वो सारा इससे पानी रिलीज़ होगा, तो हम यहाँ पे पानी ऐड नहीं करेंगे, डायरेक्ट इसे हम लिड लगा देंगे, लेकिन अच्छे से मिक्सिंग करने के बाद। अब यहाँ पे दो सीटी हम लगाएंगे, उसके बाद इसकी सीटियों को खोल के इसके पानियों को अच्छे से भुनाई करेंगे, यानी कि mutton की हम अच्छे से भुनाई करेंगे। उससे पहले आप चेक करेंगे कि हमारा mutton कितना कुक्ड है, यानी अगर बहुत ज़्यादा आप सीटी लगा दे रहे हैं और आप अपने कुकर के हिसाब से देख लें कि कितने सीटी में हमारा फिफ्टी सिक्सटी परसेंट कुक होता है, तो ये आप अपने कुकर के हिसाब से यहाँ पे सीटी लगा लें। बहुत ज़्यादा मैसी अगर कर देंगे, यानी पूरा कुकड कर देंगे हंड्रेड परसेंट, तो ये इसकी भुनाई नहीं हो पाएगी। और अगर इस टाइम इस स्टेप पे अगर आप भुनाई करते हो तो पूरा ये जो बोन वाले जो गोश्त हैं हड्डी वाले ये अलग हो जाएंगे। तो इस बात का पूरा ख्याल रखें कि मैंने यहाँ पे सिक्सटी परसेंट गोश्त को पकाया है और इसकी भुनाई कर रही हूँ। भुनाई बहुत ही मस्ट है, ये आप ज़रूर करें, अच्छे से भुनाई करनी है। अब यहाँ पे हमें मेजरिंग कप से एक कप पानी डाल दिया है, अच्छे से मिक्स कर लेना है, धनिया पत्ती वगैरह डाल देना है। डालने के बाद हमें इसे क्या करना है, लीड लगा देना है। लीड लगाने के बाद बस हल्का सा सीटी आने दे, यानी एक सीटी आने दे, उसके बाद इसे बंद कर दें और सीटी को इसी में रिलीज़ होने के लिए छोड़ दें। जब आप खोलोगे तो कुछ इस तरह के आपको mutton मिल जाएंगे, यानी कि हमारा पूरा डन है ये देगी mutton. तो ये एकदम इसका जो टेक्सचर है और जो टेस्ट है ये बिल्कुल अच्छे से हो जाता है। कभी भी आप कोई चीज़ भी बनाओ तो आप इसे पाँच मिनट ज़रूर रेस्ट दें। फ़ौरन फ़ौरन है ना, सीटी खोला, फ़ौरन निकाला, फ़ौरन सर्व किया, ये ना करें। कम से कम पाँच से दस मिनट रेस्ट दें, उसके बाद ही आप इसे डिश आउट करें। तो कुछ टिप्स मैं आपको देती हूँ, आपको टिप्स कैसी लगती है मुझे कमेंट बॉक्स में ज़रूर लिखें ताकि मुझे करने का कुछ जज्बा मिल सके। तो इसी तरह के लाजवाब और बेहतरीन और मेरे यहाँ का रेसिपी आपको देखनी हो तो मेरे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें और मुझे सपोर्ट करें। तो इसे मैं रोटी के साथ सर्व कर रही हूँ। आप चाहो तो इसे इसके साथ पुलाव, नान या पराठे वगैरह भी सर्व कर सकते हो। ये एकदम जूसी सा बना है, बहुत ही लाजवाब। तो इसे ज़रूर ट्राई करें और रेसिपी ट्राई करने के बाद अगर आपको अच्छी लगे तो मुझे कमेंट बॉक्स में ज़रूर लिखें ताकि मैं आप लोगों के लिए इसी तरह के डिफरेंट किस्म रेसिपीज़ लाती रहूँ। तो चलती हूँ, फिर मिलती हूँ एक रेसिपी के साथ। तब तक के लिए अपना ख्याल रखें और हाँ, चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना ना भूलें। तो चलती हूँ, अल्लाह हाफिज़।